Welcome back to botany class students. पिछले वीडियो में हमने सेक्सुअल रिप्रोडक्शन के बारे में पढ़ा था पॉलीसाइफोनिया के, और हमने मेल रिप्रोडक्टिव ऑर्गन का डेवलपमेंट किस प्रकार से होता है यह देखा था, और फीमेल रिप्रोडक्टिव ऑर्गन जो कि कार्पोगोनिया है उसका डेवलपमेंट किस प्रकार से होता है यह भी स्टडी किया था। इस वीडियो में हम देखेंगे कि फर्टिलाइजेशन का प्रोसेस किस प्रकार से होता है, किस प्रकार से जो post fertilization changes हैं जो कि कार्पोगोनिया में होते हैं वो किस प्रकार से होते हैं और कैसे स्पोर का जर्मिनेशन होता है। तो सबसे पहले फर्टिलाइजेशन जब होता है, पिछले वीडियो में जैसे मैंने आपको बताया था कि स्पर्मेशिया फॉर्म होता है मेल रिप्रोडक्टिव ऑर्गन में और कार्पोगोनिया फॉर्म होता है आपका फीमेल रिप्रोडक्टिव ऑर्गन जो है वहाँ पे कार्पोगोनिया बनता है। तो स्पर्मेशिया जो कि मेल गैमेट है वो डिस्पर्स होता है, और मैं एक बार फिर बताना चाहूँगी कि यह एक नॉन मोटाइल गैमेट होता है और पानी की सहायता से ये अटैच हो जाता है या पहुँच जाता है कार्पोगोनिया तक। और कार्पोगोनिया में एक जो नेक है वो ट्राइकोगाइन कहलाती है, जिसके ऊपर कि ये आके लग जाता है और फिर उसकी वॉल जो है ट्राइकोगाइन की वह डिज़ोल्व हो जाती है और स्पर्मेशियम जो है अंदर एंटर करता है। मेल न्यूक्लियस और फीमेल न्यूक्लियस फ्यूज का फ्यूजन होता है कार्पोगोनियम में, और फ्यूजन होने के बाद जाइगॉट का फॉर्मेशन वहाँ पर हो जाता है। तो इस प्रकार से ये फर्टिलाइजेशन का प्रोसेस है जिसमें कि मेल गैमेट और फीमेल गैमेट जो है वो फर्टिलाइज होते हैं। अब इसके आगे जो प्रोसेस है वह है post fertilization changes, कि फर्टिलाइजेशन के बाद जब जाइगॉट फॉर्म हो जाता है कार्पोगोनियम में, तो कार्पोगोनियम में कौन से ऐसे चेंजेस हैं जो आते हैं। तो सबसे पहले मैं आपको ये बताना चाहूँगी इसमें कि हमने जो सेक्सुअल रिप्रोडक्शन वाला जो पिछला वीडियो था उसमें आपको बताया था कि कार्पोगोनिया फॉर्म हुआ, उसमें उसकी नेक जो रीज़न है वो ट्राइकोगाइन कहलाता है, नीचे एक सपोर्टिंग सेल उसमें फॉर्म हुआ था, पूरा कार्पोगोनियल फिलामेंट बना हुआ था, उसमें बेसल सेल सपोर्टिंग सेल था। तो यहाँ पर क्या होगा कि जो सपोर्टिंग सेल है वो उसके नीचे एक ऑक्सिलरी सेल आप देख रहे होंगे कि ये एक सपोर्टिंग सेल है और इस सपोर्टिंग सेल के ऊपर जो है ये एक सेल बनाएगा जिसको हम कहते हैं ऑक्सिलरी सेल। वो सेल यहाँ फॉर्म होगा और ये सबसे ऊपर आप देख रहे हो कार्पोगोनियम है जिसमें कि ट्राइकोगाइन जो है उसकी हट गई है और साइड में भी आपको कार्पोगोनियल फिलामेंट के कुछ सेल्स यहाँ पर नज़र आ रहे हैं और नीचे आपको सपोर्टिंग सेल नज़र आ रहा है। तो इस प्रकार से एक ऑक्सिलरी सेल का फॉर्मेशन यहाँ पर शुरू होता है और साइमल्टेनियसली जो बेसल और लेटरल इनिशियल्स बने थे वो भी लेटरल स्टेराइल फिलामेंट बनाएँगे डिवीज़न करके, सेल डिवीज़न करके, और बेसल स्टेराइल इनिशियल जो है वो भी डिवाइड करके एक टू सेल्ड फिलामेंट जो है वो फॉर्म कर देगा। ये देखिए जैसे इसमें लेटरल स्टेराइल इनिशियल आपको दिख रहा है, ये बेसल स्टेराइल फिलामेंट यहाँ पे आपको दिख रहा है, ये दो सेल जो बने हैं ये आपको लेटरल स्टेराइल फिलामेंट या इनिशियल दिख रहा है जिससे कि ये फिलामेंट फॉर्म होता है। और ये जो कार्पोगोनियल फिलामेंट था जिसका सबसे ऊपर वाला जो सेल था वो तो कार्पोगोनियम फॉर्म करता है, वो ये है जिससे कार्पोगोनियम बना, ट्राइकोगाइन बनी थी। बाकी जो सेल हैं वो डिजनरेट होते हैं, डिजनरेशन ऑफ कार्पोगोनियल फिलामेंट। तो ये हम देख रहे हैं। तो दूसरा पहला पॉइंट हमने पढ़ा कि ऑक्सिलरी सेल का फॉर्मेशन हुआ। दूसरा पॉइंट हमने पढ़ा कि साइमल्टेनियसली जो लेटरल स्टेराइल फिलामेंट्स थे वो फॉर्म हुए और आ, साथ ही साथ में बेसल स्टेराइल फिलामेंट्स भी फॉर्म हुआ। एक चीज़ और बताना चाहूँगी कि जो ऑक्सिलरी सेल है वह सपोर्टिंग सेल से बना था, और क्योंकि सपोर्टिंग सेल कार्पोगोनियम में फर्टिलाइजेशन से पहले ही बन गया था, इसलिए ऑक्सिलरी सेल का जो न्यूक्लियस होगा वह हैप्लॉइड ही होगा, डिप्लॉइड नहीं होगा, क्योंकि जाइगॉट के बाद अगर कोई न्यूक्लियस फॉर्म होता है, कुछ और न्यूक्लियस बनता है तो वो डिप्लॉइड होता, कोई और स्ट्रक्चर बनता तो। लेकिन ये चूँकि सपोर्टिंग सेल से बन रहा है और वो कार्पोगोनियम में फर्टिलाइजेशन से पहले बना था, तो वो सेल जो है वो यहाँ पर हैप्लॉइड ही होगा। अब जो, अब क्या होगा कि एक ट्यूबुलर कनेक्शन हो जाएगा in between auxiliary cell and carpogonium. Carpogonium जो था, ये देखें अगर आप इसमें, इसमें आप अगर देखते हैं तो आप देखेंगे ये ऑक्सिलरी सेल है, इस फर्स्ट वाले डायग्राम में देखें तो ये ऑक्सिलरी सेल है, ये कार्पोगोनियम, तो इन दोनों के बीच में अभी कोई कनेक्शन है नहीं, लेकिन अब फिर धीरे धीरे कनेक्शन हो जाएगा यहाँ पे। और ये जो न्यूक्लियस है, कार्पोगोनियल जो न्यूक्लियस है, जो कि डिप्लॉयड न्यूक्लियस है, उसके अंदर माइटोसिस होगा और वो दो न्यूक्लियाई बना लेगा, जिसमें से एक न्यूक्लियस ऑक्सिलरी सेल के अंदर चला जाएगा, एक कार्पोगोनियम में ही रहेगा। ऑक्सिलरी सेल में जो पहले हैप्लॉइड न्यूक्लियस था, एक तो वो न्यूक्लियस था जो हैप्लॉइड था, और एक आ, क्योंकि कार्पोगोनियम से एक माइटोसिस हुआ कार्पोगोनियम में, क्योंकि वहाँ पर डिप्लॉइड न्यूक्लियस था, तो जो दो न्यूक्लियस बने वह डिप्लॉइड थे। उन डिप्लॉइड न्यूक्लियस में से एक डिप्लॉइड न्यूक्लियस ऑक्सिलरी सेल के अंदर आ जाएगा। अब जब वो डिप्लॉइड न्यूक्लियस यहाँ आ जाएगा तो हैप्लॉइड न्यूक्लियस डीजनरेट हो जाएगा और कार्पोगोनियम में भी जो ट्राइकोगाइन है वो श्रिवल ऑफ हो जाएगी, मतलब वो हट जाएगी। और बहुत सारे वेजिटेटिव फिलामेंट्स जो हैं वो डेवलप करेंगे जो आसपास के पेरीसेंट्रल सेल हैं, और ग्रेजुअली वो पूरा एक तरीके से कवर कर लेंगे इस स्ट्रक्चर को।
फिर साथ ही साथ जो डिप्लॉयड न्यूक्लियस है ऑक्सिलरी सेल का, वो भी डिवाइड करेगा माइटोटिकली और दो न्यूक्लियस वो फॉर्म कर देगा। एक न्यूक्लियस उसी में रहेगा और एक न्यूक्लियस एक आउटग्रोथ बनेगी, उसमें चला जाएगा। अगर आप चित्र देखना चाहें तो ये देखिए कि इसके अंदर ये तो है आपका सपोर्टिंग सेल, ये है आपका ऑक्सिलरी सेल। तो ऑक्सिलरी सेल में से एक आउटग्रोथ बनी जिसको हम कहते हैं गोनिमोब्लास्ट इनिशियल्स, और इसमें आप दो न्यूक्लियस देख रहे हैं और बाद में जाके एक न्यूक्लियस इसमें चला गया। तो ये फिर यहाँ पे हमने देखा कि डिप्लॉयड न्यूक्लियस जो था ऑक्सिलरी सेल का वो डिवाइड करेगा और एक न्यूक्लियस माइग्रेट हो जाएगा आउटग्रोथ के अंदर ऑक्सिलरी सेल से, और ये आउटग्रोथ जो है वो सेपरेट अलग से पार्टीशन वॉल उसमें बन जाएगी और उसे हम गोनिमोब्लास्ट इनिशियल के नाम से जानेंगे। और इस तरीके से in this way many gonimoblast initials can develop on the auxiliary cell. एक ही ऑक्सिलरी सेल पे कई सारे गोनिमोब्लास्ट इनिशियल्स भी फॉर्म हो सकते हैं और हर एक इनिशियल जो है फिर रिपीटेडली डिवाइड करेंगे माइटोसिस से और पूरा का पूरा गोनिमोब्लास्ट फिलामेंट वो फॉर्म कर देंगे। अब गोनिमोब्लास्ट फिलामेंट जो है, गोनिमोब्लास्ट फिलामेंट का जो सबसे ऊपर वाला सेल होगा, मतलब सबसे टर्मिनल सेल जो होगा, वो कार्पोस्पोरेंजियम की तरह एक्ट करेगा। It act as carposporangium, जो कि डिप्लॉइड प्लांट है एक। और आपको लाइफ साइकिल में भी ये चीज़ मैं बताऊंगी और यहाँ भी आप इस चीज़ को समझें कि कार्पोस्पोरेंजिया जो हम पढ़ रहे थे, कार्पोगोनिया पढ़ रहे थे, सॉरी, कार्पोगोनिया जो था वो फीमेल रिप्रोडक्टिव ऑर्गन था और उस फीमेल रिप्रोडक्टिव ऑर्गन के अंदर एग सेल बना एक तरीके से, या फीमेल न्यूक्लियस बना, और उस फीमेल न्यूक्लियस में मेल न्यूक्लियस जो स्पर्मेशियम था वो फ्यूज़ हुआ और जाइगोट फॉर्म हुआ। अब क्योंकि जाइगोट कार्पोगोनिया के अंदर ही है तो ये जो कार्पोस्पोरोफाइट बन रहा है वो एक्चुअली अटैच्ड है उस कार्पोगोनिया के अंदर। कार्पोगोनिया जो जो फीमेल रिप्रोडक्टिव स्ट्रक्चर था उसी पे अटैच्ड है ये। और अब हम बात करेंगे जो गोनिमोब्लास्ट फिलामेंट बना है, उस गोनिमोब्लास्ट फिलामेंट का जो टप, सबसे टर्मिनल सेल है, सबसे ऊपर सेल है, वो कार्पोस्पोरेंजियम की तरह एक्ट करेगा या डेवलप करेगा वो कार्पोस्पोरेंजियम में, और उस कार्पोस्पोरेंजियम के अंदर सिंगल डिप्लॉयड कार्पोस्पोर बनेगा, क्योंकि ये जो गोनिमोब्लास्ट फिलामेंट में जो न्यूक्लियस आया है वो डिप्लॉयड है, तो इसलिए जो कार्पोस्पोरेंजियम बनेगा वो भी डिप्लॉयड बनेगा, और जो स्पोर बनेगा क्योंकि उसमें कोई मियोसिस नहीं हो रहा है यहाँ पे, तो वो कार्पोस्पोर जो है वो भी डिप्लॉयड स्ट्रक्चर होगा। अब क्या होगा, during this development auxiliary cell जो था, सपोर्टिंग सेल था, कार्पोगोनियम था, बेसल सेल थे, आपके स्टेराइल्स जो जितने भी फिलामेंट्स थे, लेटरल सेल थे, वो सब फ्यूज़ करके एक सेल बना लेंगे जिसको कहते हैं प्लेसेंटल सेल। और ये प्लेसेंटल सेल में हेप्लॉइड न्यूक्लियस होगा। क्यों होगा अब मैं आपको बताना चाहूँगी।
कि ऑक्सिलरी सेल में भी ऑक्सिलरी सेल सपोर्टिंग सेल से बना था, इसलिए उसमें हेप्लॉइड न्यूक्लियस था। सपोर्टिंग सेल भी फर्टिलाइजेशन से पहले ही बन गया था, इसलिए इसमें भी haploid nucleus. Carpogonium female reproductive structure है, इसमें भी हेप्लॉइड न्यूक्लियस था। और ये सभी बेसल स्टेराइल जो भी फिलामेंट थे सब हेप्लॉइड थे, तो इसलिए एक्चुअली प्लेसेंटल सेल जो है उसमें भी हेप्लॉइड न्यूक्लियस ही होगा और बाद में वो डीजनरेट हो जाएगा और प्लेसेंटल सेल जो है एक तरीके से न्यूट्रिशन के काम आएगा। अब प्लेसेंटल सेल जो है गोनीमोब्लास्ट फिलामेंट्स जो हैं और कार्पोगोनिया जो है, they are covered by many vegetative filaments and form a urn shaped structure known as cystocarp. और ये सारा मिला के कार्पोस्पोरेंजियम को, गोनीमोब्लास्ट फिलामेंट को, प्लेसेंटल सेल को और जितने भी आसपास के जो कवरिंग है उसको सबको मिला के जो एक स्ट्रक्चर बनता है that is known as cystocarp. और जो आउटर कवरिंग होती है सिस्टोकार्प की, it is known as pericarp. अब diploid part of the cystocarp is represents the carposporophyte, और यही एक इसका डिप्लॉइड पार्ट है जो कि कार्पोस्पोरोफाइट कहलाता है। ये देखिए अब आप, अब इसमें क्या हो रहा है, ये सपोर्टिंग सेल है, ये सपोर्टिंग सेल है, ये बेसल स्टेराइल सेल है, ये डीजनरेटिंग सेल्स हैं कार्पोगोनिया के, कार्पोगोनियल फिलामेंट के, ये आपका गोनिमोब्लास्ट फिलामेंट आपको यहाँ दिखाई दे रहा है। तो अल्टीमेटली क्या होगा, ये आपको प्लेसेंटल सेल जो है एक तरीके से ये प्लेसेंटल सेल फॉर्म हो जाएगा और ऊपर वाले जो टर्मिनल सेल है वो कार्पोस्पोरेंजिया बनाएंगे। जो गोनिमोब्लास्ट फिलामेंट के सबसे ऊपर सेल्स थे वो कार्पोस्पोरेंजिया बनाएंगे। और कार्पोस्पोरेंजिया जो है, ये हर एक कार्पोस्पोरेंजिया जो आपको यहाँ पे दिख रहा है, ये पूरा स्ट्रक्चर क्या है, ये सिस्टोकार्प कहलाता है। अब ये सिस्टोकार्प कैसे बना, जिसमें कि ये प्लेसेंटल सेल फॉर्म हो गया और दूसरा गोनिमोब्लास्ट फिलामेंट, कार्पोस्पोरेंजिया और प्लेसेंटल सेल, ये सारा मिला के ये और कवरिंग जो है जिसको कि हम पेरिकार्प कह रहे हैं, सारा मिला के एक स्ट्रक्चर बना रहा है that is known as cystocarp. और कार्पोस्पोरेंजिया की अगर हम बात करते हैं तो हर एक कार्पोस्पोरेंजिया में सिंगल कार्पोस्पोर मिलेगा आपको, और क्योंकि कार्पोस्पोरेंजिया डिप्लॉइड स्ट्रक्चर है तो जो कार्पोस्पोर फॉर्म होगा वह भी डिप्लॉइड ही फॉर्म होगा। तो लास्ट वाला हम देखते हैं कि फिर क्या बनता है इसमें। कार्पोस्पोरेंजियम जो है वो डेवलप करेगा सिंगल डिप्लॉइड कार्पोस्पोर, और after liberating from the carpogonium, क्योंकि अब ये सारा स्ट्रक्चर जो है आप कंफ्यूज ना हो, कार्पोगोनियम जो है वो फीमेल रिप्रोडक्टिव स्ट्रक्चर था जिसके ऊपर की कार्पोस्पोरेंजियम फॉर्म हुआ है। तो अब जब लिबरेट आउट होगा ये कार्पोस्पोर तो कार्पोगोनियम, कार्पोस्पोरेंजियम जो है वो कार्पोगोनियम पे लगा हुआ है, तो उसमें से ही लिबरेट आउट होगा through a पोर या ऑस्टियोल ऑफ the cystocarp, जो सिस्टोकार्प है उससे बाहर निकलेगा। Coming in contact with solid surface, एक सॉलिड सरफेस पे अगर वो अटैच हो जाता है तो ये जो डिप्लॉइड कार्पोस्पोर है ये अंडरगो करता है फर्स्ट माइटोटिक डिवीजन में। पहला माइटोसिस इसमें होता है, दो सेल बनते हैं, लार्ज अपर सेल बनता है और स्मॉल लोअर सेल बनता है। और बाकी फिर जो बाकी जो ये दोनों जो सेल्स हैं, इन दोनों सेल्स में फिर माइटोसिस होता है और it forms a four cell stage, एक फोर सेल स्ट्रक्चर बना लेता है जिसमें लोअर मोस्ट सेल जो है वह राइजॉइड बनाता है, अपर मोस्ट सेल जो एपिकल सेल है वो, अ, जो है एक तरीके से एपिकल सेल की तरह एक्ट करता है सबसे ऊपर वाला सेल, और उसमें फर्दर डिविजन्स होते हैं और पॉली पॉलीसाइफनस बॉडी ये प्लांट की बना लेता है। अब क्योंकि ये डिप्लॉइड स्पोर था कार्पोस्पोर, तो जो प्लांट बॉडी फॉर्म हो रही है यहाँ पर वह भी डिप्लॉइड होगी, और ये जो प्लांट बन रहा है वो टेट्रास्पोरोफिटिक प्लांट बन रहा है। और ये जो टेट्रास्पोरोफाइट है इसमें टेट्रास्पोर्स बनेंगे, वो हम आगे पहले पिछले पिछले से पिछले वीडियो में डिस्कस कर चुके हैं। और ये जो टेट्रास्पोर्स हैं ये एक्चुअली मियोसिस होने के बाद बनेंगे, तो ये यहाँ पर हेप्लॉइड बनेंगे ये टेट्रास्पोर्स, ये हम लाइफ साइकिल में और देखेंगे। और इस तरीके से यहाँ पर ये एक तरीके से लाइफ साइकिल कंप्लीट होती है। नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको लाइफ साइकिल ऑफ पॉलीसाइफोनिया के बारे में ही बताऊंगी, और आशा करती हूँ आपको ये जो post fertilization changes हैं कि किस प्रकार से कार्पोस्पोरेंजिया बना कार्पोगोनियम के ऊपर, वो आपको समझ में आया होगा। और आप इसको बहुत ध्यानपूर्वक पढ़िए, किताब से भी पढ़िए, और नहीं समझ में आता तो आप मुझसे पूछ भी सकते हैं। Thank you so much.